पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। आज हम लोग मनन चिंतन के लिए संत योहन का सुसमाचार अध्याय तीन वाक्य तीन एवं पाँच को लेंगे। योहन John chapter three verse three and five. ईसा ने उत्तर दिया, निकोमद निकोदिमुस ईसा मसीह से मिलने के लिए रात्रि समय जब पहुँचा, ईसा मसीह और निकोदेमुस के बीच का जो वार्तालाप है, ईसा मसीह से जो सवाल किया और उसका उत्तर में ईसा मसीह कहते हैं, मैं आपसे कहता हूँ, जब तक कोई दोबारा जन्म ना ले तब तक वह स्वर्ग का राज्य नहीं देख सकता है। वाक्य पाँच, ईसा ने उनसे उत्तर दिया, मैं आपसे यह कहता हूँ, जब तक कोई जल और पवित्र आत्मा से जन्म ना ले तब तक वह ईश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता। तो यहाँ पर ईसा मसीह मनुष्य का दोबारा जन्म लेने के विषय में बताया। निकोदेमुस ने सवाल किया, मनुष्य कैसे दोबारा माँ के गर्भ में जाएगा, कैसे दोबारा जन्म ले सकता है? तब ईसा मसीह ने उसको स्पष्ट करते हुए कहा, जल और पवित्र आत्मा के द्वारा एक व्यक्ति को दोबारा जन्म लेना है, अर्थात बपतिस्मा की ओर ये इंगित है। बपतिस्मा के द्वारा एक मनुष्य, एक व्यक्ति ईश्वर का राज्य में प्रवेश कर सकता। ये बताने के लिए ईसा मसीह ने इस प्रकार का आ, जो बातचीत चलाया। लेकिन कुछ लोग कैथोलिक कलीसिया से निकलने के बाद कहते हैं हम लोग डुबकी का बपतिस्मा लिया। कोई लोग कहते हैं हम लोग बोर्न अगेन हैं। कोई लोग कहते हैं हम लोग मुक्ति प्राप्त किया है। और कैथोलिक कलीसिया में वे लोग मुक्ति नहीं प्राप्त किया था, क्योंकि अज्ञानता के कारण। और हमेशा ये रटते भी रहता है, हम बोर्न अगेन हैं, हम बोर्न अगेन हैं, हम मुक्ति प्राप्त किया है, हमने दोबारा जन्म लिया है, इस प्रकार बोल कर रख जाना है। अगर ऐसा ज़्यादा बोल रहा है, इसका पीछे कुछ ना कुछ कारण है।
इसका मतलब है वो सचमुच में नहीं जान रहा है ये बॉर्न अगेन क्या होता है, मुक्ति प्राप्त करना किससे कहते हैं, दोबारा जन्म लेना किससे कहते हैं। डुब कैथोलिक कलीसिया से निकल करके एक डुबकी का बपतिस्मा लिया, इसका ये अर्थ नहीं है तुम बॉर्न अगेन हो गया हो। बॉर्न अगेन का अर्थ क्या है इसको समझना जरूरी है। ईसा मसीह ने यहां साफ साफ कहा, जल और पवित्र आत्मा के, पवित्र आत्मा से जन्म लेना है करके। जल बपतिस्मा को ही दर्शाते हैं और बपतिस्मा के समय पर एक व्यक्ति में पवित्र आत्मा उतरता है। कलीसिया में सात संस्कार है, सातों संस्कार ईसा मसीह के द्वारा स्थापित है। मैं संस्कारों का एक क्लास, एक नहीं अनेकों क्लास लेना पड़ेगा तभी वो समझा पाएगा। आगे कभी हम लोग लेते रहेंगे। आ, उसके अंदर बपतिस्मा भी आएगा, उसके अंदर बच्चों का बपतिस्मा क्यों देना है, ये सब आएगा। अभी हम लोग केवल ये बॉर्न अगेन क्या है, दोबारा जन्म क्या है, इस पर हम लोग मनन चिंतन करेंगे। यदि कोई ये कहता है कैथोलिक लोग बॉर्न अगेन नहीं है, तो उनको समझने की जरूरत है कैथोलिक लोग कैसे बॉर्न अगेन हैं, स्वर्ग राज्य के योग्य वो कैसे बना है, इसको समझने की जरूरत है। यदि प्रेरित चरित्र अध्याय दो वाक्य पैंतीस को पढ़ेंगे, वहां पर एक्ट्स चैप्टर 2:35, वहां पर लिखा है, पेत्रुस ने कहा, पश्चाताप करो, पाप क्षमा के लिए यीशु के नाम पर बपतिस्मा ग्रहण करो, तब पवित्र आत्मा का वरदान तुम्हें मिलेगा। अर्थात बपतिस्मा जब तुम ग्रहण करते हैं तब पवित्र आत्मा तुम पर उतरते हैं। तो पश्चाताप करते हुए पाप क्षमा सबसे पहले प्राप्त करना है। अभी मत्ती के सुसमाचार उसके अध्याय 28 वाक्य 19 और 20 को थोड़ा सा पढ़ना अच्छा रहेगा। Matthew chapter 28 verse 19 and 20।
लास्ट वचन, इसलिए तुम लोग जाकर सब राष्ट्रों को शिष्य बनाओ। सबसे पहला काम है सब राष्ट्रों को शिष्य बनाओ, अर्थात ईसा मसीह के विषय में उन लोगों को बताओ और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर बपतिस्मा दो। बपतिस्मा देने के बाद क्या करना है, वाक्य 20 में लिखा है, मैंने तुम्हें जो जो आदेश दिया है तुम लोग उनका पालन करना, उन्हें सिखलाओ। और याद रखो, मैं संसार के अंत तक तुम्हारा साथ हूं, तुम्हारे साथ हूं। अर्थात सबसे पहले तुम उन्हें शिष्य बनाना, पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम पर बपतिस्मा देकर। इसके बाद तुम्हें ईसा मसीह से सुनी हुई सारी बातों को और जो देखा है उन चीजों को उन्हें सिखलाना और विश्वासी बनाना। अर्थात बपतिस्मा देने के बाद तुम उसमें उसने उसे विश्वासी बनाना। ये विश्वास एक दिन में या एक साल में मिलने वाली चीज नहीं है। विश्वास जीवन के अंत तक वो बढ़ते जाता है। हमारा विश्वास एक साल पहले जो था उससे बड़ा होगा आज, इसके बाद वो बढ़ते जाएगा। अर्थात जीवन के अंत तक ये विश्वास प्रक्रिया चलते रहता है। कहां से विश्वास? जब हम कलीसिया से जुड़े रहता है, ये कलीसिया हमें विश्वास में बढ़ाता है। इसलिए कलीसिया से जुड़ने के लिए सबसे पहले बपतिस्मा ग्रहण करना जरूरी है। विशेषकर जो क्रिस्तीय माता पिताओं से जन्म लेने वाले बच्चों का बपतिस्मा जन्म से आठवां दिन, आ, होता है। आठवां दिन के बाद कभी भी हो सकता है। ये आठ दिन का क्या है? जब यहूदियों को खतना का जो नियम इस ईश्वर ने दिया, उस समय पर खतना आठ दिन के बाद आठवां दिन करने के लिए आदेश दिया। ईश्वर के साथ ये एक संधि है। ईश्वर के साथ उनका वो प्रेम को प्रकट करने के लिए, ईश्वर के साथ जुड़ कर के रहने के लिए, ईश्वर के अधीन रहने के लिए एक संधि है एक प्रकार का। उसके अनुसार उन्हें जीवन जीना है, ईश्वर से जुड़ करके जीवन जीना है।
ये विधान जोड़ने के बाद, ये सरकमसिशन का, खतना का विधान जुड़ने के बाद वो यहूदी अर्थात ईश्वर के संतान कहते हैं। उसी प्रकार ईश्वर ने आदेश दिया जो आठवां दिन खतना करना है, उसी प्रकार नया विधान के अनुसार आठवां दिन के बाद उन्हें बपतिस्मा देता है। एक प्रकार का विधान, जो खतना का विधान आज बपतिस्मा का विधान बन गया। इसलिए बच्चों को जो क्रिस्तीय माता पिताओं पर ज, का जन्म लेते हैं, वो ऑलरेडी माता पिता क्रिस्तीय धर्म में क्रिस्तीय विश्वास के अनुसार जीवन बिता रहा है, उन बच्चों को आठवां दिन से बपतिस्मा देने का अनुमति इसलिए हुआ है, क्योंकि जो विश्वास की बातें जो सीखना है, इसके बाद उन लोग कलीसिया से जुड़ करके सीखते रहेंगे। साथ ही साथ मार्कुस के सुसमाचार को भी देखना जरूरी है, क्योंकि यही वचन बोल करके कुछ गैर क्रिस्तीय लोग दोबारा डुबकी की बपतिस्मा लेने के लिए जाते हैं। आ, मार्कुस का सुसमाचार अध्याय सोलह वाक्य पंद्रह और सोलह। इसके बाद ईसा ने उनसे कहा, संसार के कोने कोने जाकर सारी सृष्टि को सुसमाचार सुनाओ। जो विश्वास करेगा और बपतिस्मा ग्रहण करेगा उसे मुक्ति मिलेगी। यह इसी वचन को पकड़ते हैं, पहले विश्वास करना है, इसके बाद बपतिस्मा ग्रहण करना है। यहां कहीं ऐसा नहीं लिखा हुआ है। पहली बात, पहले तुम्हें विश्वास करना पड़ेगा, इसके बाद ही तुम्हें बपतिस्मा मिलेगा। विश्वास एक दिन में या दो दिन में या एक साल में हम लोग विश्वासी नहीं बन सकता। ये विश्वासी का जो कार्य है वो चलते रहता है जीवन के अंत तक। हमारा विश्वास में हमें इस प्रकार बढ़ते जाना है। और दूसरी बात है, इसके बाद विश्वास करने वाला क्या-क्या करना है करके भी लिखा हुआ है। कौन हम में से ऐसा है जो वो बात बताया हुआ है उसके अनुसार कार्य करने के बाद टेस्टिंग का है। विश्वास करने वाले ये चमत्कार दिखाना जरूरी है। मेरे नाम लेकर के अपतूतों को निकालना, नवीन भाषाएं बोलना और सांपों को उठाना, विष पिएगा तो भी मरेगा नहीं। मतलब ये टेस्ट पास होने के बाद उन्हें बपतिस्मा देना है। ये बहुत गलत विचार है।
यहां पर जो बताया है दो बातें हैं। सबसे पहले ईसा मसीह में विश्वास करना जरूरी है और बपतिस्मा भी जरूरी है। दोनों दो बात होता है। बपतिस्मा देने लेने के बाद हम विश्वासी बन सकते हैं, विश्वासी बनने के बाद हम बपतिस्मा भी ग्रहण कर सकते हैं। ये दोनों दो कार्य हैं। तो यहां पर जो बोला हुआ के अनुसार यदि कोई गैर क्रिस्तीय व्यक्ति जो बड़े हो गया वो बपतिस्मा मांगते हैं, कैथोलिक कलीसिया भी सबसे पहले उन्हें विश्वासी बनाता है। बड़े लोगों का बपतिस्मा के लिए उन्हें अपना विश्वास को स्वीकार करना जरूरी है। मसीह में विश्वास को स्वीकार करने के बाद उन्हें बपतिस्मा देते हैं। लेकिन क्रिस्तियों के जो संतान हैं उन्हें जन्म के आठवें दिन से बपतिस्मा दिया जाता है, क्योंकि वह ऐसे एक परिवार में जन्म लिया है जहां उनको विश्वास का बीज मिल सकता है और विश्वास में वो बढ़ते जा सकता है। प्रार्थना का, भक्ति का, वचन का सब वो कलीसिया से ऑलरेडी जुड़ा हुआ व्यक्ति है। उसको बपतिस्मा देकर के उस बच्चे को भी उसको जोड़ने के लिए। अभी छोड़िए, बपतिस्मा के विषय में नहीं, ये दोबारा जन्म के विषय में फिर से हम लोग वापस जाते हैं। यदि हम लोग रोमियो का पत्र अध्याय छह को पढ़ेंगे, रोमियो का पत्र अध्याय छह, Romans chapter six verse three को पढ़ते हैं, Romans chapter six verse three, वहां पर हम लोग पढ़ते हैं, क्या आप लोग ये नहीं जानते हैं कि ईसा मसीह का जो बपतिस्मा हम सबों को मिला है वह उनकी मृत्यु की बपतिस्मा है। हम उनकी मृत्यु का बपतिस्मा ग्रहण कर उनके साथ इसलिए दफनाए गए कि जिस तरह मसीह पिता के सामर्थ्य से मृतकों में से जी उठे, उसी तरह हम भी एक नया जीवन जिए। अर्थात बपतिस्मा का अर्थ हम मसीह के मृत्यु का भागी बनना, हमारा पुराना जीवन को उतार करके फेंकना और एक नए जीवन में प्रवेश करना। दोबारा जन्म का मतलब यह हो गया, बपतिस्मा के द्वारा पुराने जीवन को छोड़ करके एक नए जीवन में प्रवेश करना।
बपतिस्मा के समय तक जो भी पाप हुआ है, बपतिस्मा के द्वारा वो पूरा मिट जाता है, क्योंकि हम प्रभु ईसा मसीह के उस शरीर का अर्थात कलीसिया का सदस्य बनने के कारण उस समय पर हमारे सारे पाप मिट करके हम एक नई व्यक्ति बन गया है। यदि हम लोग गलातियों का पत्र को पढ़ेंगे अध्याय तीन वाक्य छब्बीस एवं सत्ताईस में, उसमें सत्ताईस में विशेष रूप से लिखा है, जितनों ने हम लोगों ने जो मसीह का जो बपतिस्मा ग्रहण किया वे मसीह को धारण किया है। मसीह को धारण करने वाला एक कर्म है जो बपतिस्मा, चाहे वो बच्चों को दे रहा है चाहे बड़ों को दे रहा है, उसी के द्वारा वह एक नई सृष्टि बन गया। जो मसीह में आ गया वो है एक नई सृष्टि। दोबारा एक डुबकी लगाने से कोई नई सृष्टि नहीं बन रहा है। मसीह में आना जरूरी है। मसीह में आने वालों पर पवित्र आत्मा उतरता है, अर्थात बपतिस्मा के समय पर हमारे ऊपर पवित्र आत्मा उतरना है। वो पवित्र आत्मा आकर हमें नया बनाता है। क्या बच्चों पर नहीं उतरते? क्या बड़ों पर नहीं उतरते? जब अन्य धर्मावलंबी पेत्रुस से वचन सुन रहा था, उन लोगों पर जब पवित्र आत्मा उतरा, पेत्रुस ने कहा इन्हें बपतिस्मा दो। अर्थात बपतिस्मा के पहले ही वे लोग पवित्र आत्मा से भर गया। इसका मतलब है पवित्र आत्मा बपतिस्मा के समय पर भी मिल सकता है। हम लोग ये भी पढ़ते हैं बपतिस्मा के समय पर उन्हें पवित्र आत्मा नहीं मिला, पवित्र आत्मा के बारे में कभी सुना भी नहीं था। इसके बाद शिष्य लोग उनके ऊपर हाथ रख करके प्रार्थना कर उन्हें पवित्र आत्मा दिया करके। और यहां पर प्रेरित अध्याय दस में कर्नेलियस के घर में जब पेत्रुस जाकर के वचन सुना रहा था, गैर यहूदी लोग था, उस समय पर उन पर पवित्र आत्मा उतरा। इसके बाद पेत्रुस ने उन्हें बपतिस्मा दिया। तो बपतिस्मा के पहले भी पवित्र आत्मा उतरता है। पवित्र आत्मा एक व्यक्ति को नया बनाता है, उसका एक चिन्ह है बपतिस्मा। अर्थात बपतिस्मा प्राप्त हर व्यक्ति मसीह में एक नई सृष्टि बन गया है, दोबारा जन्म लिया है। वे बॉर्न अगेन है। डुबकी का बपतिस्मा लगाने से बॉर्न अगेन नहीं होता है। या ये बोल बोल करके गुमराह है, हम कैथोलिक कलीसिया से निकल गया इसलिए हम बॉर्न अगेन है, ये गलत विचार है। शैतान के वश में पड़ करके पाखंडता को सीख करके गुम रहा है, इसी वजह से है। हम आगे भी मनन चिंतन कर सकते हैं। इस प्रकार बोलने वालों से हमें सतर्क रहना है। बल्कि ईसा मसीह का जो बपतिस्मा ग्रहण कर, जो कलीसिया से जुड़ करके कलीसिया के अधीन रहता है, संत पापा के अधीन रहता है, वो ही बॉर्न अगेन है, दोबारा जन्म लिया हुआ व्यक्ति है। और हम लोग गलातियों का पत्र अध्याय चार वाक्य छह और सात को पढ़ते हैं थोड़ा। गलातियों का पत्र अध्याय चार वाक्य छह और सात। किंतु समय पूरा हो जाने पर ईश्वर ने अपने पुत्र को भेजा। वह एक नारी से उत्पन्न हुए और संहिता के अधीन रहे, जिससे वह संहिता के अधीन रहने वालों को छुड़ा सके और हम ईश्वर के दत्तक पुत्र बन जाएं। आप लोग पुत्र ही है। इसका प्रमाण यह है कि ईसा ने हमारे हृदयों में अपने पुत्र का आत्मा भेजा, इसलिए हम पुत्र हैं। ईसा मसीह ने इसलिए हम लोगों को सिखाया, हे पिता हमारे बोल करके अपने पिता को बुलाने के लिए। अब्बा पिता बुलाने का अधिकार उन पुत्रों को मिला है। जो बच्चे हर रोज हे पिता हमारे बोल करके प्रार्थना करता है, वही मुक्ति प्राप्त किया हुआ बॉर्न अगेन है। हमें इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। प्रेरित अध्याय दो वाक्य इक्कीस में और आ, रोमियो का पत्र अध्याय दस वाक्य तेरह में सब हम लोग पढ़ते हैं, जो कोई प्रभु का नाम लेकर के पुकारते हैं वे सबके सब मुक्ति प्राप्त करेंगे। और आ, तीसरा एक और पॉइंट बोल सकता हूं, यूहन्ना के सुसमाचार अध्याय छह के अंदर वाक्य तिरपन से लेकर के छप्पन तक, John chapter six verse 53 to 56, वहां पर जो ईसा मसीह का शरीर और रक्त ग्रहण करते हैं वे मुक्ति प्राप्त करते हैं। जो लोग पवित्र मिस्सा बलिदान में भाग लेकर के हर रोज प्रभु ईसा मसीह के शरीर और रक्त का भागीदारी बनते हैं, वे ही बॉर्न अगेन हैं, मुक्ति प्राप्त करने वाला। तो हम लोगों ने देखा है सबसे पहले जो मसीह के नाम पर, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम पर जिन्होंने बपतिस्मा ग्रहण किया, वे अपने पुराने जीवन को उतार कर कलीसिया अर्थात मसीह के शरीर का अंग बन करके एक नया व्यक्ति बन गया। वे मसीह को धारण किया। इसके बाद जो कोई ईसा मसीह को अपने मुंह से स्वीकार करते हैं, रोमियो का पत्र अध्याय दस वाक्य नौ में लिखते हैं, अब मुंह से ये बोलना भी है, हृदय में विश्वास करना भी है। ईसा मसीह मेरे लिए मर गया, जी उठा है। ये जब मुंह से जो स्वीकार करेंगे मसीह को, वो मुक्ति प्राप्त किया हुआ व्यक्ति है, क्योंकि आ, पवित्र आत्मा उन्हें ये सहायता देता है। इसके बाद आ, तीसरी बात मैंने कहा, जो कोई ईसा मसीह के शरीर और रक्त का भागी बनता है, पवित्र मिस्सा बलिदान के द्वारा उनके शरीर और रक्त को ग्रहण करता है, वही मुक्ति प्राप्त करने वाले व्यक्ति हैं। ऐसा कई चीजें हम लोग मनन चिंतन कर सकता है। इसलिए हर कैथोलिक सचमुच में बॉर्न अगेन होता है। जो लोग अपना इसमें लिख करके घूमता है और बोल करके घूमता है वो नहीं, बल्कि सचमुच में जो कलीसिया से जुड़ करके, जो बपतिस्मा ग्रहण कर कलीसिया से जुड़ करके जी रहा है, कलीसिया के अधीन, मसीह के अधीन रह रहा है, वो ही बॉर्न अगेन मुक्ति प्राप्त लोग हैं। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।